हाय गुड मॉर्निंग, सत श्री अकाल, आदाब, नमस्कार, वणक्कम। कैसे हो दोस्तों? और कल या परसों शायद मैंने एक वीडियो अपलोड किया था जिसमें मैंने मेडिकल नेग्लिजेंस की बात करी थी। तो बहुत सारे लोगों ने ये भी बोला, शायद कोई डॉक्टर भी होंगे, कि आप मेडिकल फैटर्निटी की पोल या कमियाँ क्यों दिखा रहे हो, ये सब करके आपको क्या मिलेगा? आ, मुझे क्या मिलेगा? मुझे कुछ नहीं, मुझे घंटा मिलना, मुझे गालियाँ मिलनी है बस, और कुछ नहीं मिलना। लेकिन इसी से रिलेटेड एक और टॉपिक लेकर आया हूँ, सर्जिकल नेग्लिजेंस। सर्जरी करते वक्त क्या-क्या गलतियाँ होती हैं और क्यों होती हैं। ये जो मैं वीडियो में बना रहा हूँ सर्जिकल नेग्लिजेंस का या मेडिकल नेग्लिजेंस का, ये आने वाले जो जनरेशन यंग डॉक्टर्स हैं उनके लिए ज़रूरी है, क्योंकि अगर आपको ये सब पता हो तो आप आने वाले कल कानूनी देव जो दाव पेच होते हैं, जो लीगल प्रॉब्लम्स होती हैं, उनसे बच सकते हो। ठीक है। और अच्छा डॉक्टर होने के साथ एक अच्छा इंसान होना भी उतना ही ज़रूरी है। ये भाषण मैं बहुत देता हूँ, मैं खुद कितना अच्छा हूँ ये मुझे ही पता है। चलो एनीवेज, गालियाँ खाता आया हूँ, गालियाँ खाता रहूँगा, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। मोस्ट वेलकम, तोहफा कबूल है जनाब आप सभी का। आज का टॉपिक है सर्जरी, कि सर्जरी करते वक्त आखिर लापरवाहियाँ क्यों होती हैं। देखो, सबसे पहले तो मैं फिर उसी बात पे आऊँगा कि चार चीज़ें ज़रूरी हैं: डिग्री, एक्सपीरियंस, आपके स्किल और आपकी नीयत। ठीक है, डिग्री होनी बहुत ज़रूरी है। अब प्रॉब्लम क्या होती है, डिग्री आपकी नहीं है लेकिन आप सर्जरी कर रहे हो, ठीक है, या डिग्री आपकी जनरल सर्जन की है और आप सुपर स्पेशलिस्ट की सर्जरी कर रहे हो, आप कैंसर की सर्जरी कर रहे हो, फलानी सर्जरी कर रहे हो, वो सर्जरी कर रही हो, नया तो आपने कोई एक्सपीरियंस है ज़्यादा उसमें, बस आपने देख लिया और आपने शुरू कर दिया। तो पहली चीज़ तो अपनी डिग्री के हिसाब से इलाज करें। दूसरा, अपनी लिमिटेशंस को जान लें कि मैं क्या कर सकता हूँ, मैं क्या नहीं कर सकता हूँ, और ओवर कॉन्फिडेंस में ना रहें। ठीक है, अब आते हैं कैलिबर की, स्किल की। आपने देखा होगा हर सर्जन लिख लेता है लेप्रोस्कोपिक सर्जन, लेप्रोस्कोपिक सर्जन, लेकिन कितना किसी लेप्रोस्कोपिक सर्जन को लेप्रोस्कोपिक सर्जरी आती है ये कह पाना बड़ा मुश्किल होता है, सच बता रहा हूँ। अब ये तो मुझे भी नहीं पता कि मैं कैसे जज करूँ। हाँ, हमें अपने आसपास के माहौल से पता चल जाता है ये सर्जन अच्छा है, ये बुरा है, या ये ठीक है, ये कैसा है, इसका कैलिबर कैसा है। ठीक है, तो अपनी स्किल का खुद को पता होना चाहिए। लेकिन अब ये बहुत मुश्किल है बात कि कौन कितना अच्छा सर्जन है।
बड़ा मुश्किल है ये बता पाना। तो लिख लेना कि लेप्रोस्कोपिक सर्जन हूँ और करना एक अलग चीज़ है, लिखना एक अलग चीज़ है। और आम आदमी को नहीं पता चलता कि कौन लेप्रोस्कोपिक सर्जन अच्छा है, कौन बुरा है, या इनको लेप्रोस्कोपिक सर्जरी आती भी है या नहीं आती। ज़्यादातर लेप्रोस्कोपिक सर्जरी जब हम बात करते हैं तो गॉल ब्लैडर की लेप्रोस्कोपिक सर्जरी की सबसे ज़्यादा की जाती है, लेप्रोस्कोपिक कोलिसिस्टेक्टमी जो होती है। लेकिन इसके अलावा और हर्निया की सर्जरी, फलानी सर्जरी, हर सर्जरी आजकल लेप्रोस्कोपिक हो रही है। लेकिन हर सर्जन हर लेप्रोस्कोपिक सर्जरी शायद नहीं जानता होगा, ये मुझे ऐसा लगता है। जनरल सर्जन की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है। लेकिन हाँ, कुछ लोग आगे फेलोशिप करके या और आगे पढ़ाई करके काफ़ी अच्छे सर्जन भी साबित होते हैं, चाहे वो जनरल सर्जन भी क्यों ना हो। तो ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक है। बस प्रॉब्लम यही है कि कैसे पता लगाएं भाई, पता कैसे लगाओगे? अपने डॉक्टर से पूछोगे कि भाई कौन अच्छा सर्जन है, अपने आसपास के माहौल से पूछोगे, अपने दोस्तों, यारों दोस्तों, रिश्तेदारों से पूछोगे, यही सब होता है। और कैसे पता चलता है और क्या है, ठीक है। और तीसरी नीयत, मैं जो फिर बोल रहा हूँ, अब सर्जरी की जरूरत नहीं है लेकिन आपने बोल दिया सर्जरी है, तो ये लोचा अपेंडिक्स में बहुत होता है। इसी वजह से मुझे एक हॉस्पिटल छोड़ना पड़ा था, इस अपेंडिक्स की वजह से, एक सर्जन की वजह से। मैं सच बता रहा हूँ, आज किस्सा बताया हूँ। एक पेशेंट को एडमिट कर दिया गया, गरीब आदमी था, उसको बोला जी तुम्हारी सर्जरी करनी पड़ेगी, तुम्हें अपेंडिक्स है। जब मैंने पेशेंट को राउंड पे देखा, क्योंकि मेरे अंडर में एडमिट था, तो मैंने देखा तो मुझे लगा कि नहीं यार इसको अपेंडिक्स नहीं है, ठीक है। तो मैंने मना कर दिया कि इसको सर्जरी की जरूरत नहीं है। लेकिन बात ईगो पे आ गई, सर्जन ने बोला अगर मैं कह रहा हूं तो सर्जरी करनी ही पड़ेगी। आखिर में उसकी सर्जरी हुई और पेशेंट कॉम्प्लिकेट हो गई। बहुत पुरानी बात है। फिर उस बहस में मुझे हॉस्पिटल ही छोड़ना पड़ा। मैं कहा छोड़ यार। तो कुल मिला के अपेंडिक्स की सर्जरियों में बहुत लोचा होता है, तो नीयत के ऊपर बहुत कुछ डिपेंड करता है। और डॉक्टर ईमानदारी से काम करें, सर्जन ईमानदारी से काम करें। बहुत सारे सर्जन ऐसे हैं मेरी नॉलेज में आसपास जो बहुत क्लियर कट बता देते हैं कि भाई करना है या नहीं करना है, लालच नहीं करना। और कई बार सर्जरी ऐसी होती है जहाँ पे आउटकम पता होता है कि शायद मरीज नहीं बच पाएगा, पहले बता दें मरीज के रिश्तेदारों को कि भाई इसका आउटकम ये होगा, ये मरीज ठीक हो सकता है नहीं हो सकता, बिल्कुल क्लियर कट बता के सर्जरी करनी चाहिए, ठीक है। और ज़्यादा बड़ा नीडर सर्जन बन के काम नहीं करने चाहिए, अपनी लिमिटेशंस को पहचानो। अगर आपको किसी सुपर स्पेशलिस्ट सर्जन की जरूरत पड़ती है या किसी और की साथ लेने की जरूरत पड़ती है तो ले लो, इसमें कोई शर्म वाली बात नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अच्छा चलो ये हो गया। अब लापरवाहियाँ और भी कई तरह की होती हैं कि आप जल्दबाजी में ऑपरेट कर रहे हो या आपने कुछ चीज़, ये तो बड़ी बार होता है कि आपने तौलिया अंदर छोड़ दिया, कैंची अंदर छोड़ दी, फलाना छोड़ दिया, ये तो सबको पता है, ये सब कहानियाँ होती रहती हैं, ये चीज़ें सबको पता हैं, ठीक है। अब आते हैं आ, कि सर्जरी, अब आप जाते हो सर्जन सर्जरी लिख देता है और दूसरा सर्जन कहता है नहीं कराना है, कंफ्यूजन हो जाता है। अब यही भी पता नहीं होता कि सर्जरी की ज़रूरत है भी या नहीं भी, है ना। तो कोशिश करें कि तीन ओपिनियन ज़रूर ले लें, जिसमें दो प्राइवेट अगर हैं तो एक सरकारी डॉक्टर से भी ओपिनियन ज़रूर ले लें, मैं हमेशा बोलता हूँ। और एक चीज़ और, आज आपने अपना, हमारे जो सर्जन्स होते हैं जनरली हम लोग भी टेस्टों के हिसाब से ही बात करते हैं या सर्जन टेस्ट के हिसाब से ही ऑपरेट करते हैं कि अल्ट्रासाउंड में अगर पथरी नज़र आ गई तो वो बोलेगा ही सर्जरी के लिए। लेकिन अब अगर अल्ट्रासाउंड की रिपोर्ट ही गलत हो तो बताओ क्या होगा, है ना मुश्किल। पता चला उसको पथरी थी नहीं लेकिन अल्ट्रासाउंड में दे दी। ऐसा किडनी वाले स्टोन में तो बहुत बार होता है, ये पथरियाँ होती नहीं है, कहीं होती हैं नहीं होती, बड़ा लोचा है। अल्ट्रासाउंड की अपनी लिमिटेशंस भी हैं और अल्ट्रासाउंड नो डाउट एक अच्छा वो भी है, डिपेंड करता है करने वाले पे, उसकी मशीन पे, उसका कितना एक्सपीरियंस है, बहुत सारी चीज़ें। मैं सिर्फ इतना बोलूँगा कि अगर आज आपको लेप्रोस, आज आपको स्टोन पता चलता है और आप दो साल बाद अपनी सर्जरी कराने जा रहे हो, एक बार अपना अल्ट्रासाउंड अच्छी जगह से रिपीट करा लें, बस इतना कर लें, ठीक है। क्योंकि अल्ट्रासाउंड बहुत अच्छा टेस्ट है गॉल ब्लैडर की पथरी पता लगाने के लिए, बहुत अच्छा टेस्ट है। लेकिन वही बात है कि हाँ, करने वाले के ऊपर है कि वो कैसे करता है। तो इसीलिए सर्जरी कराने से पहले अपना एक बार अल्ट्रासाउंड रिपीट जरूर करा लें, और अगर सीटी स्कैन की जरूरत पड़ती है तो सर्जन आपको बता देगा और बताना चाहिए। पूरी तरह से हंड्रेड परसेंट श्योर होकर ही सर्जरी करनी चाहिए। अगर मान लो आपको डाउट लग रहा है कि यार ये कैंसर तो नहीं है, कुछ और तो नहीं है, तो पहले टेस्ट करा के देख लो सारे, जल्दी मत करो। पेशेंट को हिंट दे दो, भाई हमें एक बार टेस्ट कराना है, हमें रूल आउट करना है, कुछ और भी रूल आउट करना है। ये ना हो कि फिर ऑपरेशन के बीच में बताते जी तो कैंसर निकल आया, हमने बंद कर दिया, हमने ये कर दिया। तो ये चीज़ें अगर पहले पता चल जाए तो ज़्यादा अच्छी बात है। और तो मैंने ये सब चीज़ें बताया। और अब ये भी होता है कि सर्जरी करनी थी कुछ और कर दिया कुछ, चाहिए था ये वाली सर्जरी कर, हमने कर दी दूसरी सर्जरी, मतलब इंडिकेशन सर्जरी के थे लेकिन प्रोसीजर कुछ और करना था, कर दिया कुछ। तो ये तो एक टेक्निकल इशू है, इसमें मैं ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंस में पेशेंट मारे जाते हैं कई बारी। डॉक्टर को ओवर कॉन्फिडेंट नहीं होना चाहिए। जैसे कि मेरे एक पेशेंट के साथ मैंने पहले ही बताया कि उसको बोल दिया कि इसको लेप्रोस्कोपिक सर्जरी होगी और हमने मना भी किया था कि नहीं हो पाएगी इसकी, और आखिर में पेशेंट की बाइल डक्ट कट गई और प्रॉब्लम हो गई। तो डॉक्टर को कभी भी ओवर कॉन्फिडेंट नहीं होना चाहिए। हाइजीन, सफाई कितनी है, आपकी ऑपरेशन थिएटर कितना साफ है। मैंने ऐसे जगहों पे ऑपरेशन थिएटर देखे हैं, सच बताऊं तो तरस आता कि वहाँ के गाँव वाँव टाइप के जो पेरीफ्री पे कुछ हॉस्पिटल मैंने ऐसे देखे, विकास नगर जैसा एरिया है हमारे यहाँ, मतलब दुख होता था कि ये हॉस्पिटल है, ये सर्जरी का ओटी है, मतलब कि वहाँ ऑपरेशन कराने का मतलब कि मरीज वैसे ही लंबा हो जाएगा, उसका इतना हाई इन्फेक्शन रेट होगा कि जितना गंदा ओटी था वो, छत पे भी ऐसा पता नहीं कैसे हो जाती है, कैसे गरीब लोग करा लेते हैं, शायद पता नहीं, समझ से बाहर है। और इंडिकेशन कभी भी अपने हिसाब से सर्जन को चेंज नहीं करनी चाहिए। मैं कई बार देखता हूँ कि जैसे कि आज पेशेंट को प्रॉब्लम है और सर्जन साहब बाहर जा रहे हैं छुट्टी पे पाँच दिन की और लिख के दे के दवाइयाँ, तब तक एंटीबायोटिक खाओ फिर आके देखता हूँ, जबकि उसको इमीडिएट सर्जरी की ज़रूरत थी। लेकिन क्योंकि शायद डॉक्टर साहब अवेलेबल नहीं थे, वो तीन चार दिन के लिए बाहर जा रहे थे, तो उन्होंने उसको डिले कर दिया और बीच में पेशेंट की प्रॉब्लम इतनी बढ़ गई कि पेशेंट की जान आफत में आ गई। तो इस तरह से इंडिकेशन कभी तय नहीं करने चाहिए या इस तरह की टाइमिंग कभी नहीं रखनी चाहिए अपने हिसाब से, ठीक है। लेकिन मैं सच बोलूं तो मैं बहुत अच्छे सर्जन्स के टच में रहता हूं, तो मुझे तो बहुत गर्व होता है कि जो मेरे आसपास जो डॉक्टर सर्जन हैं बहुत अच्छे भी हैं। एक आधा तो हर जगह होता ही है ऐसा, आ, क्या बोलूँ, वो तो समाज में मैं बोलता हूँ ना, पांच उंगलियां बराबर नहीं होती या सारी एक मछली पूरे तालाब को गंदा कर देती है। तो लेकिन सर्जन का बहुत रिस्क भरा काम होता है। एक फिजिशियन से कई गुना रिस्की काम सर्जन का होता है और साथ में जोड़ी होती है एनेस्थेटिस्ट की, बेहोशी वाले की। तो एनेस्थीसिया वाले का रोल भी बहुत बड़ा होता है क्योंकि फिटनेस तो उसी ने देनी होती है। तो पेशेंट फिट है नहीं है। एक गलती और होती है कि डॉक्टर कई बार जल्दबाजी में सर्जरी कर देते हैं, ये फिटनेस भी नहीं देखते, क्योंकि पंगा क्या होता है, एक आपने पेशेंट को पैकेज बता दिया तीस हज़ार में सर्जरी कर देंगे, अब टेस्ट कराओगे तो खर्चा हॉस्पिटल को बेयर करना पड़ेगा, डॉक्टर को बेयर करना पड़ेगा, मालिक को, तो वो कई बार टेस्ट ही नहीं कराते प्रॉपर। अब हीमोग्लोबिन सात पे ही आपने हीमोग्लोबिन ही नहीं चेक कराया, पता चला सात साढ़े सात हीमोग्लोबिन था, आपने ऑपरेशन कर दिया उसका, या उसको हार्ट की प्रॉब्लम थी, आपने ईसीजी भी नहीं कराया, आपने ऑपरेट कर दिया उसका, छुपी हुई साइलेंट प्रॉब्लम्स होती हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं कि प्रॉपर पहले पेशेंट की फिटनेस बहुत ज़रूरी होती है। और एनेस्थीसिया वाला भी कई बार अगर नहीं केयरफुली देखेगा तो फिर सारी मुसीबत एनेस्थीसिया वाले पे ही आएगी कि भाई आपने कैसे करने दिया, आपका काम था फिटनेस देखना, तो सर्जन तो करके निकल लेगा, लेकिन मुसीबत एनेस्थीसिया वाले की आ जाएगी। तो एनेस्थीसिया वाले को भी बहुत गौर से देखना चाहिए कि क्या पेशेंट फिट भी है या नहीं है। तो एक छोटा सा टॉपिक था, अब ठीक है लोग मेरे पे इल्ज़ाम लगाएंगे डॉक्टर साहब तो बस खुद तो ऐसे शो करते हैं जैसे भगवान हो, ये है वो है। मैं देखो, मैं कोई भगवान नहीं हूँ, मैं भी एक आम इंसान हूँ, गलतियाँ मेरे से भी हुई हैं लाइफ में, लेकिन शायद अब टाइम आ चुका है कि मैं अपने आप को भी ठीक करने का टाइम है और एक अवेयरनेस बढ़ाने का भी टाइम है। और जो जूनियर डॉक्टर्स आ रहे हैं तो उनको भी बताने का एक समय है कि भाई ये गलतियाँ सबसे होती आई हैं, होती रहेंगी, लेकिन आप लोग सजग रहिए, सावधान रहिए और उतना ही करें जितना आपकी वो है। और नो डाउट एक्सपीरियंस बहुत काउंट करता है, चाहे वो सर्जरी हो या कोई भी फील्ड हो, एक्सपीरियंस बहुत काउंट करता है, सच बताऊं तो। आपको कैसे पता चलेगा आपका सर्जन अच्छा है बुरा? मैं फिर बोल रहा हूँ, आपके पास कोई, अब कई जगह तो धंधा बन गया है, बीच में वो आ गई हैं ऐसी ऑनलाइन सर्विसेज कि हम आपको सर्जरी करा के देंगे, फलाना करा के देंगे, ये करा के देंगे, लोग उनके थ्रू सर्जरी करा लेते हैं। <laughs> वो कौन सा सर्जन, कैसा सर्जन। कभी भी रेटिंग मत देखो यार, ये जो तुम रेटिंग देख के काम करते हो ना, ये रेटिंग वेटिंग, गूगल रिव्यू, फलाना रिव्यू, ये सब पैसे दे के आप खरीद सकते हो, सच बता रहा हूँ। तो इन सबको देख के कभी मत जाओ। हाँ, अपने आसपास वालों से पूछो, अपने रिश्तेदारों से पूछो, अपने फैमिली डॉक्टर आपका जिस पे आपको ट्रस्ट है वो आपको सबसे अच्छे ढंग से गाइड कर सकता है, क्योंकि उससे ज़्यादा आपको कोई नहीं बता पाएगा। तो थैंक यू वेरी मच. छोटा सा टॉपिक था, लेकिन आ, कोशिश करी है मैंने कि आपको अगर मैं कुछ अवेयर कर सकूं, डॉक्टर्स को कुछ अवेयर कर सकूं, मेडिकल फील्ड से रिलेटेड लोगों को अवेयर कर सकूं, तो बहुत अच्छी बात है। हम्म, शुक्रिया। और भी बड़ी सारी बातें हैं इस लोचे में, लेकिन वो मैं बताना नहीं चाहूँगा, वो पैसों से रिलेटेड होती हैं। ये धंधा है पर गंदा है। कुछ सर्जन वो ऑपरेशन थिएटर के बाहर ही पैसा ले लेते हैं पेशेंट से, हॉस्पिटल को भी नहीं बताते। तो वो कुछ गड़बड़ियाँ कुछ लोग करते हैं। मैं फिर बोलता हूँ, एक सर्जन सारे तालाब को गंदा कर देता है, एक मछली सारे तालाब को, सर्जन नहीं, एक मछली सारे तालाब को गंदा कर देती है। तो ऐसे ही है, अगर आपको दस अच्छे डॉक्टर मिलेंगे तो एक ऐसा भी मिल जाएगा, लेकिन फिर बदनामी सबकी होती है कि डॉक्टर ऐसे हैं। ठीक है, शुक्रिया, ज़र्रा नवाजी। अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कर देना। और मैं इतने बोलूँगा कि भाई मुझे कोई भगवान बनने का शौक़ नहीं है, ना मैं भगवान हूँ, मैं एक सिंपल सा डॉक्टर हूँ, एक मुन्ना भाई आप मुझे कह सकते हो, जो दिल से इलाज करता है और कोशिश करता है। हाँ, हर बार मैं सफल नहीं हो पाता हूँ, कई बार मुझे भी निराशा लगती है, मैं मरीज को नहीं ठीक कर पाता हूँ, तो वो तो चलो ऊपर वाला है अब उस जिसने उसको ठीक करना है। इतने ही बोलूँगा कि बस अगर जिस दिन ये चीज़ समझ में आ जाए, क्या दो लाइनें गुनगुना रहा हूँ, अगर ये लाइनें समझ में आ जाए जिसको, तो समझ लो भाई ज़िंदगी सफल हो गई। क्या थोड़ा है थोड़े की ज़रूरत है, थोड़ा है थोड़े की ज़रूरत है, ज़िंदगी फिर भी यहाँ खूबसूरत है, थोड़ा है थोड़े की ज़रूरत है। जी हाँ, थोड़ा है थोड़े की ज़रूरत है। इतना समझ जाओ, ज़िंदगी बहुत आराम से चलती है दोस्त। ज़्यादा हवस में पैसे की जो भूख है, जो पैसे की एक वासना है ना, वो इंसान को बर्बाद कर देती है। जर जोरू और क्या बोलते हैं उसको, ज़मीन, ये तीन चीज़ें बर्बाद करती हैं। तो भाई इसीलिए बोलता हूँ कि जितना है उतने में खुश रहो, ठीक है, मेहनत करो, जो मिल जाएगा अच्छी बात है, है ना।
हर इंसान अंबानी बन नहीं सक, सकता, टाटा नहीं बन सकता, लेकिन अच्छे काम करके जो मिलता है ना, उससे जो सेटिस्फेक्शन होता है, और डॉक्टर के पास तो एक नियामत है, वो दूसरों के चेहरे पे खुशियाँ ला सकता है। हर एक के बस का नहीं है, हर एक को किसी ने ये चीज़ नहीं दी है। तो आप बड़े खुशकिस्मत हो अगर आप डॉक्टर बने हो तो, सच बता रहा हूँ। Thank you very much, bye.